Eknath Shinde की CM कुर्सी खतरे में आ गई है। क्या एकनाथ शिंदे का भी भविष्य खतरे में है? नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका next9politicalbyte में। दर्शकों, आपको बता दें कि एनसीपी से बगावत के बाद अजीत पवार को लेकर कांग्रेस नेता ने बड़ा दावा किया है। महाराष्ट्र के पूर्व सीएम और वरिष्ठ कांग्रेस नेता पृथ्वीराज चव्हाण ने एनसीपी प्रमुख शरद पवार पर तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि शरद पवार से ही पार्टी को संभालने में कोई भूल हुई है, जिसके कारण यह बिखराव आया है। दर्शकों, आपको बता दें कि इस बीच कांग्रेस नेता ने अजीत पवार को लेकर एक बड़ा दावा किया है। पूर्व सीएम ने कहा कि यह एनसीपी का अंदरूनी मामला है, लेकिन राज्य की महाविकास अघाड़ी पर इसका असर पड़ेगा। यहां पर जी हां दर्शकों, चौहान ने कहा कि कांग्रेस नेता ने महाराष्ट्र में बेहद अनिश्चितता की स्थिति पर बात की। उन्होंने कहा कि जो एक महाराष्ट्र में जो कांग्रेस पार्टी की है वो चिंता इसलिए है क्योंकि कांग्रेस पार्टी को कम से कम जमीनी स्तर पर काम करना चाहिए। शिंदे सरकार के पास आंकड़ा बहुत बड़ा है, लेकिन कुर्सी के लिए हो रही खींचतान और नाराजगी से कोई भी गुट खुश नहीं है। तो इस बीच ये कहा जा रहा है कि एकनाथ शिंदे की भी कुर्सी कहीं ना कहीं खतरे में है। दो डिप्टी सीएम बन जाना ये बताता है कि महाराष्ट्र की राजनीति में हर एक चेहरा बीजेपी के लिए ज़रूरी है। और इस बीच जिस तरीके से uddhav thackeray के समर्थन में तमाम विपक्ष की पार्टियां आ रही हैं, इसको लेकर सबसे बड़ा कयास यही लगाया गया था कि uddhav thackeray को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। uddhav thackeray जमीनी स्तर पर जो है तमाम पार्टियों को, नेताओं को जोड़कर विपक्षी एकता को मजबूत करेंगे और 2024 के लोकसभा इलेक्शन में बीजेपी को टक्कर देंगे, क्योंकि लोकसभा की दृष्टि से महाराष्ट्र राज्य भी बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है। लेकिन जिस तरीके से यहाँ पर एकनाथ शिंदे को लेकर सवाल खड़े किए जा रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि 2024 के पहले पहले बीजेपी पार्टी कहीं ना कहीं दूसरे चेहरे के रूप में मुख्यमंत्री को उतार देगी, क्योंकि यहाँ पर देवेंद्र फडणवीस भी सीएम बनने का सपना देखते चले आए हैं। वहीं संजय राउत की बात कर लो, जो लगातार जो है uddhav thackeray का साथ देते आए हैं। तो यहाँ पर महाराष्ट्र की राजनीति में ये पता नहीं चल पा रहा है अभी तक कि आखिर जीत किसकी हुई, हार किसकी हुई। अजीत पवार का डिप्टी सीएम बन जाना, अध्यक्ष पद पर पहुंच जाना, ये बताता है कि महाराष्ट्र की राजनीति में अजीत पवार भी उतना ही जो है महत्वपूर्ण है जितना कि एकनाथ शिंदे। लेकिन एकनाथ शिंदे का वर्चस्व खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। अब देखना ये पड़ेगा कि एकनाथ शिंदे अपनी कुर्सी को कैसे बचाएंगे और किस तरीके से जो है uddhav thackeray उनको चुनौती दे पाएंगे। आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए next9political byte.